इस वक्त हम मौजूद हैं उत्तर प्रदेश के देवरिया जनपद में, रुद्रपुर थाना है और ये फतेहपुर गांव है। दो अक्टूबर को वो नरसंहार हर किसी को याद है, क्योंकि उससे पूरा देश आहत हुआ था और उस दिन पूरा देश अहिंसा दिवस मना रहा था। और उस नरसंहार की सबसे बड़ी वजह थी ज़मीनी विवाद। वो यही ज़मीन थी, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। और लोग बताते हैं कि इसी ज़मीन का विवाद था prem chand yadav और satya prakash dubey के बीच में। और फिर इसी विवाद के को लेकर prem chand yadav, बताया जा रहा है कि satya prakash dubey के घर इसी रास्ते से होते हुए जाते हैं और फिर prem chand yadav और satya prakash dubey के बीच में क्या कुछ बात बिगड़ती है कि बात इतनी बिगड़ जाती है कि prem chand yadav को मौत के घाट उतार दिया जाता है। फिर prem chand yadav के घर के लोग जब इस बात को सुनते हैं या उनके समर्थन या समर्थक या फिर उनको जानने पहचानने वाले लोग कि prem chand yadav को satya prakash dubey के घर पर जान से मार दिया गया है, तो एक भीड़ आती है और वो भीड़ इतनी आक्रामक थी कि पूरे घर पर हमला करती है, घर की तोड़फोड़ करती है और satya prakash dubey सहित उनकी पत्नी और उनके तीन बच्चों को मौत के घाट उतार देती है। एक बच्चा बचा हुआ है जिसका इलाज गोरखपुर में चल रहा है और एक बड़ा वाला बच्चा बताया जा रहा है कि वो पूजा पाठ कराने के लिए घर से कहीं बाहर गया हुआ था। इस नरसंहार को लेकर तमाम ऐसे देश में तमाम ऐसे संगठन हैं, तमाम ऐसी राजनीतिक पार्टियां के तमाम नेता हैं जो इस तरीके की बयानबाजी कर रहे हैं, इस तरीके के पोस्ट कर रहे हैं। कोई ब्राह्मण वर्सेस यादव बना दिया गया है इस पूरे मामले को। अब लोग तय कर रहे हैं कि आखिर अपराधी कौन है। हालांकि ये तो शासन प्रशासन न्यायालय का काम है कि इस मामले में दोषी कौन है, कौन अपराधी है, आखिर इस घटना को अंजाम कैसे दिया गया, ये सारा काम प्रशासन करेगी। लेकिन तमाम लोग ऐसे हैं जो पोस्ट अलग-अलग तरीके के पोस्ट कर रहे हैं। ब्राह्मण हैं तो कह रहे हैं कि नहीं ब्राह्मण के साथ अन्याय हुआ है, वहीं यादव भी पक्ष ये कह रहा है कि यादव है तो यादव के साथ अन्याय हुआ है। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि आखिर इस मामले को जातिगत तरीके से क्यों देखा जा रहा है। अट्ठाईस लोगों के नाम मुकदमा दर्ज होता है जिसमें इक्कीस लोगों की गिरफ्तारी होती है और इसमें यह भी बताया जा रहा है कि जो अट्ठाईस लोग हैं उसमें ब्राह्मण भी शामिल हैं, उसमें यादव भी शामिल है, उसमें पाल भी शामिल है, उसमें राजभर भी शामिल है। मैं satya prakash dubey के घर पर हूँ। आप देखिए ये उनका घर है और यहीं पर prem chand yadav आते हैं और ये जो बैरिकेटिंग आपको दिखाई दे रही है यहीं पर उनके साथ इनके परिवार के लोग या फिर कौन वो लोग थे जिन्होंने prem chand yadav को मौत के घाट उतार दिया। जब ये खबर prem chand yadav के घर तक पहुंचती है, उनके समर्थकों तक, उनके जानने पहचानने वाले तक पहुंचती है, तो वहां से एक भीड़ इकट्ठा होकर आती है और इस घर पर, satya prakash dubey के घर पर पूरे तरीके से अटैक कर देती है, हमला कर देती है, क्योंकि वो तमाम ऐसे दृश्य हैं, घरों को तोड़ा गया है, तमाम सारी चीज़ों को यहाँ पर नुकसान पहुँचाया गया है। तो इससे ये लग रहा है कि जब लोग यहाँ पर आते हैं उस चीज़ को सुनकर तो पूरे आक्रोशित थे और उन्होंने पूरी कोशिश की पूरा नुकसान पहुँचाने का, घरों, घर का नुकसान पहुँचाया, तमाम सारी चीज़ों का नुकसान पहुँचाया। वहीं पांच लोगों की निर्मम तरीके से जान ले लेते हैं, जिसमें satya prakash dubey, और उनकी पत्नी और उनके तीन बच्चे। एक बच्चा जो बचा हुआ हो अभी भी उसका इलाज चल रहा है। बड़ा वाला बच्चा बताया जा रहा है कि जो बड़ा लड़का उनका था वो पूजा पाठ कराने के लिए घर से बाहर सुबह निकल गया था। इस घटना से आप लोग अच्छे तरीके से परिचित होंगे क्योंकि ये घटना दो अक्टूबर की है। लेकिन इस घटना में तमाम चीज़ें ऐसी निकल कर आ रही हैं जिसको कहीं ना कहीं इंसानियत को शर्मसार कर दे रही हैं। लोग कोई आ रहा तो सिर्फ एक परिवार को सांत्वना दे रहा है, तो कोई एक पक्ष की बात कर रहा है, कोई कह रहा है नहीं हम ब्राह्मण हैं तो हम ब्राह्मण का ही सहयोग कर रहे हैं, तो कोई कह रहा है हम यादव हैं तो हम यादव के साथ हैं। लेकिन जो प्रशासन है, जो कानून है, जो हमारा न्यायालय है, काम तो वो कर रहा है। अब काम उसका ही है कि इसमें आखिर कौन दोषी है, कौन अपराधी है, वो काम है कानून का। लेकिन राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए कहते हैं ना कि लोग अवसर ढूंढते हैं। अब यहाँ पर अवसर मिल गया है, तमाम राजनीतिक पार्टियां हैं जो इस अवसर को अच्छे तरीके से भुना रही हैं। कोई यादव का समर्थन कर रहा है, अलग अलग तरीके के सोशल मीडिया पर पोस्ट आ रहे हैं इस तरीके के। तो आप समझिए कि ये जो लोग हैं जो बांट रहे हैं, यहाँ तक कोई कह रहा है कि हिंदू मत बनिए यादव बनिए, तो तमाम तरीके के जो पोस्ट आ रहे हैं वो आपस में कहीं ना कहीं जो आपसी सद्भाव होता है उसमें कहीं ना कहीं ये लोग कमियां निकालने की कोशिश कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं इन दो समुदायों, इन दोनों दो जातियों के बीच आप समझिए इन सब पोस्ट के ज़रिए या इन सब बातों के ज़रिए कि क्या कुछ आ, ये लोग इसके पीछे साजिश कर रहे हैं। हालांकि पुलिस प्रशासन लगातार, आप मैं चाहूँगा दिखा दीजिए कि प्रशासन लगातार यहाँ पर जब से वो घटना हुई है, जब से वो नरसंहार हुआ है, प्रशासन यहाँ से हिल नहीं रही है। यहाँ पे आपको गांव के लोगों के बजाय यहाँ पर प्रशासन के लोग आपको नज़र आएंगे। लगातार ये लोग यहाँ पर सुरक्षा की दृष्टि से चाक चौबंद स्थिति में बने हुए हैं, लगातार दिन हो या फिर रात हो।